Percent. Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पर आपको निकालना क्या है, find the discount in percent when M P is equal to rupees nine hundred and S P is equal to rupees eight hundred seventy three and second case is M P is equal to rupees five hundred and S P is equal to rupees four hundred five. यहाँ पर क्या कर रहा है कि डिस्काउंट निकालना है आपको परसेंटेज में, मतलब क्या है यहाँ पर एम पी मतलब कि मार्केट प्राइस है आपका, और मार्केट प्राइस यहाँ पर दिया हुआ है और यह है सेलिंग प्राइस। तो जब भी मार्केट प्राइस पे हम लोग सेल करते हैं, मार्केट प्राइस मतलब रहता है और उसमें डिस्काउंट देते हैं हम, तो सेलिंग प्राइस जो बनती है वो हमेशा माइनस करके बनती है, राइट। और इन दोनों में एक रिलेशन है जो आप पढ़े होंगे और इस चैप्टर में, और मैंने डिराइव भी करवाया है, तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। इसी प्लेलिस्ट में पहला जो वीडियो होगा वो उसी डेरिवेशन पर होगा, कॉन्सेप्ट ऑफ मार्क्ड प्राइस, उसको जरूर आप देखिएगा, सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कैसे फार्मूला बना है और क्या हुआ है। ओके, तो यहाँ पर मतलब डायरेक्टली हमें सॉल्व करना है, डिस्काउंट इन परसेंटेज निकालना है, मतलब क्या निकालना है मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। तो हम लोग जानते हैं, यहाँ पे लिख लेंगे कि we know that, we know that हमें पता है क्या कि जो एसपी होता है, एसपी वो बराबर होता है एमपी, एमपी में जब मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट, यहाँ पे रहता है क्या discount percent, hundred minus discount percent upon hundred, जब इतना होता है, ठीक है। तो हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है ये वाला डिस्काउंट परसेंट निकालना है हमें। तो ये निकालने के लिए हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा कुछ अलग तरीके से, है कि नहीं। या फिर आपको इस फॉर्मूले को यदि आप सॉल्व करेंगे ना, डिस्काउंट परसेंट निकालेंगे यहाँ पर, तो आपका निकलेगा ये चीज़, discount percent is equal to मिलेगा, ऊपर रहेगा यहाँ पर डिस्काउंट अपान नीचे रहेगा एमपी इंटू हंड्रेड। यदि इसको सॉल्व करेंगे तो इतना मिलेगा आपको, ठीक है। डिस्काउंट का मतलब क्या मिलेगा, S P minus C P, sorry यहाँ मिलेगा आपको M P minus S P, M P minus S P, ठीक है, क्योंकि एमपी जो है हमेशा ग्रेटर होगा एसपी से, तो एमपी माइनस एसपी जो है डिस्काउंट हो जाएगा और अपान एमपी मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। तो ये फॉर्मूला लगा करके डायरेक्टली आप डिस्काउंट परसेंट सॉल्व कर सकते हैं। तो हम वही यहाँ पे करेंगे, तो it implies discount percent is equal to, यहाँ हो जाएगा आपका M P minus S P upon M P multiplied by hundred. M P क्या है, एमपी आपका है नाइन हंड्रेड, तो यहाँ लिख देंगे nine hundred minus S P कितना है एट हंड्रेड सेवेंटी थ्री, तो यहाँ लिखेंगे eight hundred seventy three whole upon M P कितना है, एमपी आपका है नाइन हंड्रेड, तो यहाँ लिखेंगे nine hundred into hundred, right. आपको यहीं सॉल्व करना है बस। यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ पर तो खैर फार्मूला था, ये पूरा था। यहाँ होगा nine hundred minus eight hundred seventy three, तो मिलेगा हमें नाइन ट्वेंटी सेवन मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, twenty seven upon nine hundred multiplied by hundred, दो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ से, नाइन वन जा नाइन एंड नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो डिस्काउंट परसेंट निकाल रहे हैं ना यहाँ पे, तो आ जाएगा आपका थ्री परसेंट, ठीक है। तो पहली बार हमने निकाल लिया फर्स्ट वाले केस में, फर्स्ट खेल कर हम निकाल रहे थे। अब नाउ सेकंड का निकालते हैं। सेकंड में वही करेंगे, we know that discount percent is, discount percent is equal to होता है M P minus S P whole upon M P, मतलब marked price minus selling price upon marked price into hundred. Formula is this. तो M.P. कितना है यहाँ पर देखिए दूसरे केस में five hundred, five hundred minus करेंगे S P मतलब four hundred twenty five whole upon M P क्या हो जाएगा फाइव हंड्रेड इंटू हंड्रेड। तो यहाँ सॉल्व करेंगे तो मिलेगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव में माइनस करेंगे यदि फाइव हंड्रेड में से मिलेगा seventy five, seventy five upon five hundred into hundred. यहाँ से जीरो जो कैंसिल हो गया, फाइव वन जा फाइव और यहाँ पे फाइव वन जा फाइव, फाइव हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, मतलब मिल जाएगा हमें फिफ्टीन परसेंट। ये आपका हो गया आंसर। तो ये आपके दोनों आंसर्स हैं, थ्री परसेंट पहले वाले में और दूसरे केस में क्या होगा fifteen percent. Okay, thank you so much for watching, bye.